यहाँ पर कहा जाता है Hindu को मारो जी, क्या आ, कितने काफिर मारोगे, पता नहीं ऐसे करके कितने नारे बना दिए गए हैं। तो ज़ाहिर सी बात है अगर उनको मौका मिलेगा यहाँ से जाने का तो वो तो शुक्र करेंगे भाई, वो शुक्र करेंगे, वहाँ जाएंगे, उनको वहाँ से रोज़गार मिलेगा, इज्जत मिलेगी।
मैं ये समझता हूँ कि अगर ये एक दिन ऐसा आएगा जिस तरीके से भारत इनको इनवाइट कर रहा है या ये एक्ट हुआ तो पाकिस्तान में एक भी Hindu नहीं रहेगा।
जो माइनॉरिटी इधर कहीं सेफ नहीं है अपने मुल्क के अंदर, तो वो India आके सेफ फील करे ताकि और आगे सिटीजनशिप भी ले सके।
तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को भी ऐसी अमेंडमेंट्स करनी चाहिए और कह लें कि जो दूसरी माइनॉरिटीज़ हैं दूसरे ममालिकों में से वो भी यहाँ पर आनी चाहिए, बल्कि हमारे तो खुद जो माइनॉरिटीज़ हैं वो मुल्क को छोड़कर बाहर जाना चाह रही हैं। यहाँ पर हिंदूज जा चुके हैं, सिख जा चुके हैं, एंड स्पेशली अगर क्रिश्चियंस की भी बात की जाए तो वो भी बहुत कम तादाद में यहाँ पर रह चुके हैं।
दूसरा जो है ना वो गैर मुस्लिम है ना, अगर उससे खार निकालनी है तो ब्लास्फेमी का केस डाल दो उस पर, कोई पूछने पूछेगा नहीं क्या हुआ है, कोई कुछ नहीं करेगा। वो लोग जाएंगे उनको कत्ल कर देंगे, सर काट देंगे, उनके घर जला देंगे और पूछने वाला
Major issue in Pakistan exactly, और इसको कंट्रोल करने की भी हमें ज़रूरत है।
माइनॉरिटीज़ हैं, ख़ास तौर पर Hindu माइनॉरिटी है, सिख माइनॉरिटी, क्रिश्चियन माइनॉरिटी, पारसी, जिन जिन के नाम इस एक्ट के अंदर हैं वो सारे के सारे बहुत प्रॉब्लम है। ख़ास तौर पर Hindu तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम का शिकार है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको मैं जानता हूँ कि जो भारत शिफ्ट हो चुके हैं, बहुत सारे ऐसे हैं कि जो शिफ्ट होने जा रहे हैं।
रहा है कि सबसे ज़्यादा किस कंट्री की मिनॉरिटीज़ इस खबर को पढ़ के खुश हुई होंगी?
अब मुझे लगता है कि मे बी पाकिस्तान की माइनॉरिटी ज़्यादा खुश हुई होगी। उन्होंने कहा कि चलो यार अपॉर्चुनिटी मिले भी।
57 देश है, तो ये आप लोग क्यों नहीं स्टार्ट करते अपने सरकार की तरफ से citizenship amendment act for Muslims, जो भारत के डरे कुचले सहमे हुए ओवैसी के हिसाब से?
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, भारत के अंदर सीएए सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो बिल है वो अब भारत के अंदर लागू हो चुका है। अब इसके ऊपर जो Pakistani media का रिएक्शन है और पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन है वो देखने लायक है। तो इस वीडियो में हम वही देखने वाले हैं। तो आप सभी से निवेदन करूंगा कि वीडियो को आप पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते
हैं। जो एक सी डबल ए एक्ट है उसके साथ में और जो है वो कानून कुछ जो उनका इम्प्लीमेंटेशन हो चुका है भारत में, इसके ऊपर हम जानेंगे कि ओवैसी जी और उस तक के साथ साथ बहुत सारे जो इंडियन मुस्लिम हैं वो इस वक्त सड़कों के ऊपर है, या वो अगर सड़कों के ऊपर कुछ नहीं भी है तो इसके खिलाफ जो बयान दे रहे हैं, बातें कर रहे हैं। आ, मैं पाकिस्तान में रहता हूँ, बाकी बांग्लादेश और अफगानिस्तान का तो मुझे नहीं पता, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो माइनॉरिटीज़ हैं, ख़ास तौर पर Hindu माइनॉरिटी है, Sikh minority, Christian minority, Parsi, जिन जिन के नाम इस एक्ट के अंदर हैं, वो सारे के सारे बहुत प्रॉब्लम है। ख़ासतौर पर हिंदू तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम का शिकार है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको मैं जानता हूँ कि जो भारत शिफ्ट हो चुके हैं। बहुत सारे ऐसे हैं कि जो शिफ्ट होने जा रहे हैं या जिन्होंने अप्लाई कर रखा है, और बहुत सारे ऐसे भी हैं कि जो वो सोच रहे हैं कि वो शिफ्ट हो जाएं, लेकिन अभी उनके हालात इस कदर मुवाफ़िक नहीं है उनके लिए, तो वो भी यहाँ से जाना चाह रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर ये एक दिन ऐसा आएगा जिस तरीके से भारत इनको इनवाइट कर रहा है या ये एक्ट हुआ, तो पाकिस्तान में एक भी हिंदू नहीं रहेगा। वजह सिर्फ आपको पता ही है कि वजह क्या है कि हमारा जो यहाँ का सिस्टम है पाकिस्तान के अंदर, हमारे लोगों का बिहेवियर इनके साथ अच्छा नहीं है, हमारी स्टेट इनको उनके राइट्स जो है वो भी प्रॉपरली उनको नहीं दिए जा रहे। लेकिन ये सारा होने के बावजूद जो भारत के मुसलमान हैं उनको इस चीज़ का इदराक क्यों नहीं है, वो क्यों नहीं ये सारी हकीकत को रियलाइज कर रहे हैं कि ये एक लोग जो मजलूमियत का शिकार है पाकिस्तान में, अगर भारत के अंदर उनको लाकर आबाद किया जा रहा है, उनको नेशनैलिटी दी जा रही है, उनको इज्जत दी जा रही है, उनको सम्मान दिया जा रहा है, तो इनसे बर्दाश्त क्यों नहीं होता ये?
पाकिस्तान से बहुत हिंदू चले गए हैं वहाँ और बाहर जाकर खुश भी हैं, जश्न मनाया उन्होंने।
बेसिकली काम करेगा।
क्या वजह है? ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। पाकिस्तानी थे ना वो भी, वो चले गए वहाँ पर, यहाँ माइनॉरिटीज़ का क्या आलम है?
जी, उनका जाना बनता था क्योंकि यहाँ पर मैं भी और और भी बहुत से लोग काम करते हैं, तो जब कभी किसी गैर मज़हब से यानी हिंदू से बात की जाए ना, तो उनको सीधा साधा वैसे ही कहा जाता है कि वो इंडियंस हैं, तो उनको पाकिस्तानी वैसे ही नहीं समझा जाता। तो उनका जाना तो जो है ना उन उन पे फ़र्ज़ था, बल्कि उनको चाहिए था कि वो इन जैसे लोगों में, हम जैसे लोगों के अंदर रहना वैसे ही हम हम उनके लिए डिज़र्व नहीं करते, वो डिज़र्व करते हैं वहाँ पे जहाँ पे उनको इज़्ज़त मिले। देखिए यहाँ पे उनको ना तो किसी किस्म का कोई हकूक़ दिए जाते हैं, ठीक है, हकूक़ उनको तो फिर मैं अब क्या कहूँ, उनको छोड़े, यहाँ पे हम लोगों को ख़ुद नहीं मिलते, ठीक है ना। एक तो होता है ना कि आप लोगों को मिल रहे हैं, उनको नहीं मिल रहे, उनको तो बे एक इतने प, एक परसेंट भी नहीं मिलते, बाकी लोगों को भी नहीं मिलते, ठीक है ना। यहाँ पे हकूक़ किन को मिलते हैं? जो लोग पावर में हैं, ठीक है, जो लोग पावर में हैं सब हकूक़ उन्हीं के लिए हैं, सब जो लॉ है, जो कानून है वो भी उन्हीं के लिए है, ठीक है। गरीब आदमी के लिए चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई कोई भी है, उनके लिए कुछ भी नहीं यहाँ रखा हुआ। और दूसरी बात यह है, यहाँ पर अगर आप मुस्लिम हैं और कोई दूसरा जो है ना वो गैर मुस्लिम है ना, अगर उससे खार निकालनी है तो ब्लास्फेमी का केस डाल दो उस पर, कोई पूछने पूछेगा नहीं क्या हुआ है।
एंड जैसे कि आपने बात की है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की, तो जितनी भी माइनॉरिटीज़ हैं, जो आपका ताल्लुक चाहे आप सिख हैं, हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, पारसी हैं, या कह लें कि सिख हैं या बुद्धिस्ट हैं, तो आपके लिए जो सिटीजनशिप के रास्ते हैं वो ओपन कर दिए हैं नरेंद्र मोदी ने, और ये एक बड़ी अच्छी बात है। एंड I hope so कि मैं सोच रही हूँ कि मैं भी अप्लाई करूँ इस चीज़ के लिए, एंड अगर चांस मिल रहा है तो उसको अवेल करना भी बनता है। एक बहुत अच्छी काविश नज़र आई है हमें नरेंद्र मोदी की एंड अमित शाह की। एंड सेकेंडली अगर देखा जाए तो उन्होंने कहा है कि पहले भी एक एक्ट था जो कि 11 दिसंबर 2019 को इंट्रोड्यूस करवाया गया था, लेकिन I think so कि वो इतना एप्लीकेबल नहीं नज़र आया, लेकिन जितना अब एप्लीकेबल नज़र आ रहा है। तो लोग ये भी समझ रहे हैं कि ये एक प्रोपेगेंडा है, या कह लें कि ये एक पॉलिटिकल स्टंट किया जा रहा है, जिसके थ्रू अगर देखा जाए तो इंडिया खुद एक सेकुलर स्टेट है, बहुत बड़ी आबादी है जिसकी, और वहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो लोग हैं ये वहाँ पर भी मेजोरिटी में एग्जिस्ट करते हैं, but definitely as a minority consider किए जाते हैं because वो एक Hindu स्टेट है। एंड सेकेंडली अगर देखा जाए तो वहाँ के जो लोग हैं इलेक्शन सर पर चढ़े हुए हैं, तो उनको वोट लेने का एक तरीका है। बट मैं समझती हूँ कि अगर <clears throat> चले ये भी एक स्ट्रेटजी इस्तेमाल की जा रही है तो अपॉर्चुनिटीज़ तो एटलीस्ट मिल रही है ना, वहाँ पर जाकर अपनी जॉब कर सकते हैं, वट जो आपके ड्रीम्स हैं या उनको कह लें कि पूरा भी आप कर सकते हैं। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को भी ऐसी अमेंडमेंट्स करनी चाहिए और कह लें कि जो दूसरी माइनॉरिटीज़ हैं दूसरे ममालिकों में से वो भी यहाँ पर आनी चाहिए, बल्कि हमारे तो खुद जो माइनॉरिटीज़ हैं वो मुल्क को छोड़कर बाहर जाना चाह रही हैं। यहाँ पर हिंदूज जा चुके हैं, सिख जा चुके हैं, एंड स्पेशली अगर क्रिश्चियंस की भी बात की जाए तो वो भी बहुत कम तादाद में यहाँ पर रह चुके हैं। और I hope so कि जिन जिन जिनको ये न्यूज़ पता चल रही है वो डेफिनेटली अप्लाई करें, ट्राई करें और देखें कि इंडिया कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ उनको प्रोवाइड कर रहा है।
सिदरा, क्या लग रहा है कि इसका जो प्रोसीजर है वो कितना आसान होगा, कितना मुश्किल होगा? एक अगर पाकिस्तान में रहने वाले माइनॉरिटीज़ की अगर बात की जाए, आपने अगर थोड़ा इसके ऊपर स्टडी किया हो तो आपको क्या लगता है कि कैसा प्रोसीजर है वहाँ जाने के लिए, और क्या इधर की गवर्नमेंट आराम से जाने देगी? अगर उन्होंने अमेंडमेंट की है तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को मतलब कोई इशू वगैरह होगा इसके ऊपर?
देखिए, इसमें अगर देखा जाए तो I don't think so कि जो गवर्नमेंट्स हैं वो इन्वॉल्व हो सकती हैं, because अगर आपने कहीं पर भी असाइलम वगैरह लेना होता है, चाहे आप यूके का ले रहे हैं या चाहे आप जर्मनी का ले रहे हैं या यूएसए का ले रहे हैं, तो वो आपकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है, आपने वहाँ पर जाकर रहना है। एंड वैसे भी पाकिस्तान में हमारी जो यूथ है वो कहीं नज़र आ रही है आपको, वो ऑलरेडी इसको छोड़कर जा चुकी है। जहाँ पर लोगों को बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी वो वहाँ पर जाएंगे जाएंगे ही। और आप इकोनॉमिकल सिचुएशन देख लें, हमारी हमारी गवर्नमेंट आई है जैसे ही कुछ ना कुछ वो करने की कोशिश कर रही है। तो मैं समझती हूँ कि इसमें अगर गवर्नमेंट भी चाहेगी तो वो एक बंदे की अपनी पर्सनल ओपिनियन है कि वो वहाँ पर जाए, सिटीजनशिप रहना चाहता है या विजिट करना चाहता है, वो उसकी अपनी चॉइस है। अगर वो सिटीजनशिप लेना चाहता है, अच्छा जैसे आप यूके की सिटीजनशिप लेते हैं, मुल्क रोक सकते हैं आपको? नहीं रोक।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने देखा है कि खुद पाकिस्तान का मीडिया इस बात को बयां कर रहा है कि भारत के अंदर सीएए लागू होने के बाद अब धीरे धीरे जो है ना, जैसे जैसे भारत सरकार जो इन तीन देशों से बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में जो माइनॉरिटी है, जिसमें जैन आ गए, बुद्धिस्ट आ गए, सिख आ गए, क्रिश्चियन आ गए, Hindu आ गए और भी जो माइनॉरिटी है, उन उन सबको जो है ना भारत की नागरिकता दी जाएगी भारत के अंदर। तो पाकिस्तान का मीडिया खुद इस बात को बता रहा है कि आने वाले समय में जो थोड़े बहुत Hindu पाकिस्तान के अंदर बचे हैं वो भी अब नहीं रहेंगे, क्योंकि वो सब जो है ना पाकिस्तान को छोड़कर भारत चले जाएंगे। और क्यों न जाए, किस प्रकार का जुल्म जो है ना पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटी के ऊपर किया जाता है। अभी आपने अगर पुरानी बात पर हम न जाए तो नई नई कई सारी ऐसी खबरें हैं जहां पर पाकिस्तान के अंदर पूरी की पूरी क्रिश्चियन बस्ती को जला दिया गया, कितने Hindu मंदिर तोड़ दिए गए।
तो धर्म के नाम पर जिस प्रकार से पाकिस्तान के अंदर अत्याचार होते हैं, तो जो बड़ा देश है भारत, उसको इस प्रकार का डिसीजन लेना ही था आखिरकार। और इसके ऊपर आपने जो है ना पाकिस्तानी पब्लिक और पाकिस्तानी जो मीडिया का रिएक्शन आपने देखा है। अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।